हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल Khanan Gyan पे फिर से आप लोगों का स्वागत है। आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो समय ना बर्बाद करते हुए चलिए आज का अपना टॉपिक शुरू करते हैं। तो आज का अपना टॉपिक जो है स्टैंडर्ड ऑफ वेंटिलेशन, संवातन का स्तर। इस पर एक रेगुलेशन भी है, रेगुलेशन नंबर 153। ये बहुत ही आवश्यक है और हम लोग जानते हैं क्यों आवश्यक है। किसी भी अंडरग्राउंड खान में काम करने के लिए फ्रेश एयर की यानी कि स्वस्थ हवा की आवश्यकता होती है। तो इस कारण से इसके ऊपर एक रेगुलेशन भी बना हुआ है और इसके ऊपर हमारा जितने भी पॉइंट्स हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, इसको हम डील करेंगे। और इसके साथ आपके साथ एक रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और जितने भी नए व्यूअर्स हैं प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले जितने वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिले और उनका आप लाभ उठा सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो स्टैंडर्ड ऑफ वेंटिलेशन क्यों ज़रूरी है आपको पता ही है, क्योंकि किसी भी अंडरग्राउंड खान, खान में, माइंस में जब भी कार्य शुरू करना होता है तो वहाँ पे फ्रेश एयर का बहुत ही कमी हो जाती है, जिसके कारण से एमएमवी यानी मैन मैकेनिकल वेंटिलेटर और, और अन्य तरह के वेंटिलेशन की व्यवस्था की जाती है। और उस वेंटिलेशन के लिए कुछ पॉइंट्स हैं जिनके लिए ओनर, एजेंट और मैनेजर को बहुत सारी जिम्मेवारी ड्यूटीज़ दी जाती हैं। तो इसके ऊपर एक रेगुलेशन, तो इस रेगुलेशन को पहले हम देखते हैं। खान के मालिक, एजेंट, मैनेजर का कर्तव्य होगा कि वो खान के हर उस भाग के पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन, ठीक है, पॉइंट को ध्यान रखिएगा, हर पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन और अन्य हानिकारक गैसों का मात्रा पर, परमिशन मात्रा से कम होने का जितनी भी बीमारी है वो निभाएगा, ठीक है। खान को बंद भागों को छोड़ कर करके, ठीक है, बंद बैंड मतलब यहाँ पे लिखा हो बंद होगा, ठीक है। अगला जो पॉइंट है क्या बोलता है कि खान में अच्छी वातावरण के निम्न बिंदु पर ध्यान देगा। मतलब जितने भी मैनेजर जो नियुक्त किए जाते हैं, ओनर, एजेंट है, वो अपने खानों पर ये निम्न बिंदुओं को ध्यान रखते हुए अपने वेंटिलेशन को दुरुस्त करके रखेंगे। तो खान में अच्छी वातावरण के निम्न बिंदु ध्यान देंगे। पहला कि प्रत्येक वेंटिलेशन डिस्ट्रिक्ट में प्रति व्यक्ति, मतलब जितने भी व्यक्ति होते हैं उसमें एक प्रति व्यक्ति सिक्स क्यूबिक मीटर प्रति मिनट की दर से हवा भेजी जाएगी। वो शिफ्ट पे होता है, प्रति शिफ्ट के ऊपर ये बात की जाती है। मतलब एक बड़े शिफ्ट में होता है कि हम जानते हैं कि एक दिन में, वन डे में क्या होता है कि तीन शिफ्टों में काम होता है, एट आवर्स का अपना जो शिफ्ट होता है उसमें काम चलता है, ठीक है। और उसमें जो सबसे बड़ा शिफ्ट होता है, मान लीजिए कि तीन शिफ्ट है ए बी सी, और ए बी सी में तीनों में जिसके पास सबसे ज़्यादा जिस शिफ्ट में सबसे ज़्यादा जो व्यक्ति होगी एम्प्लॉय का अपना जो होंगे उनके हिसाब से उस शिफ्ट का एम्प्लॉयज़ के नंबर्स को लिया जाएगा और उससे सिक्स को मल्टीप्लाई करके मैक्सिमम हवा का ये निकाला जाएगा। और उसके बाद एक पॉइंट को और ध्यान रखा जाता है कि अगर प्रतिदिन के उत्पादन में प्रति टन कोयले पे ढाई क्यूबिक मीटर हवा प्रति मिनट के हिसाब से वहाँ हवा भेजी जानी भी चाहिए। इन दोनों में से जो सबसे ज़्यादा होता है उनको कैलकुलेट करने के बाद निकाला जाएगा कि वो सिक्स मीटर क्यूब और ढाई क्यूबिक मीटर के एवज में कैलकुलेट करने के बाद देखेंगे सबसे ज़्यादा जोन कौन सा होता है, उतना हवा हम खान में भेजेंगे कार्यस्थल पर, ठीक है। चलते अगले पॉइंट की ओर। हमारा अगला पॉइंट क्या बोलता है कि खान में बंद स्थानों को छोड़कर ऑक्सीजन की मात्रा कहीं पर भी 19% से कम नहीं होगी। कहीं भी जहाँ पे कार्य हो चलता है, जहाँ पे एक्सेसिबल हो, कोई भी एम्प्लॉय वर्कर जो वहाँ पे पहुँच सकता है, कार्य हो सकता है, वहाँ पर ऑक्सीजन की मात्रा 19% से कम ना होगी। और कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसकी मात्रा 0.5 यानी कि आधे प्रतिशत से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और अन्य जो हानिकारक गैस है उनकी परमिसेबल लिमिट से कम ही होना चाहिए। इस पर ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इनसे क्वेश्चन बन ही जाता है, ठीक है। अगला पॉइंट जो हमारा, वेंटिलेशन डिस्ट्रिक्ट में कहीं भी सामान्य वातावरण में सामान्य वातावरण में रिटर्न के ज्वलनशील, यहाँ पे ध्यान रखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इसमें हमेशा कंफ्यूजन हो जाता है कि क्या बोलना चाह रहा है ये लाइन, ठीक है। कहीं भी सामान्य वातावरण में जो हवा में जो है वहाँ पे रिटर्न में सामान्य वातावरण के हीटर में जहाँ पे वेंटिलेशन से हवा भेजी जा रही है उसके रिटर्न में हवा में ज्वलनशील गैस की जो मात्रा है 0.75% से अधिक नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और जहाँ पर जनरल बॉडी में G B D, general body of air में जी बी ए में, वहाँ पर हवा में ज्वलनशील जो गैस है उसकी मात्रा एक दशमलव दो पाँच यानी सौ प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए। कंफ्यूजन नहीं होंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर ध्यान रखेंगे हमेशा, ठीक है। और अगला पॉइंट जो बोल रहा है किसी भी कार्यस्थल पर तापमान पर भी एक जो प्रोविज़न जो दिया हुआ है इस रेगुलेशन में, रेगुलेशन 153 में, कि किसी भी कार्यस्थल पर तापमान जो है 33.5 डिग्री सेल्सियस से अधिक नहीं होना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वो आपका जो है ये जो दिया हुआ 33.5 वो दिया हुआ है आपका वेट बॉल टेम्परेचर का, ठीक है। इसको ध्यान रखिएगा, रेगुलेशन को एक बार ध्यान से पढ़ लीजिएगा कि अधिक नहीं होना चाहिए। और जहाँ पर तापमान जो है 30.5 से अगर अधिक होता है तो वहाँ पे हवा जो है 1 मीटर प्रति सेकंड से हिसाब से भेजा जाएगा। और ये जो तीसरा ये, ये पॉइंट है और ऊपर का जो 6 मीटर क्यूब और 2.5 मीटर क्यूब तीनों में से जो कैलकुलेट करने के बाद तीनों सबसे, तीनों में से जो सबसे ज़्यादा होता है उसके हिसाब से खान में हवा भेजी जाती है, ये ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलते आगे। पॉइंट नंबर 3 क्या बोलता है कि उपरोक्त खान की सुनिश्चित करने के बाद ऊपर में जितने भी रेगुलेशन दिया हुआ है उनका मात्रा को ज्ञात करने के लिए 30 दिन में एक बार हवा का सैंपल लेकर उसकी जांच की जाएगी। यानी कि जो सैंपलिंग जो किया जाएगा 30 दिन में जांच किया जाएगा और तापमान का भी जांच 30 दिन में एक बार कर लिया जाएगा, ताकि हमारा जो वेंटिलेशन स्तर है जो वो सही है कि नहीं। और उपरोक्त में किसी परिस्थिति में अगर किसी में प्रॉब्लम होता है तो सीआई द्वारा परमिशन लिया जा सकता है। और रिम चाहे यानी कि रीजनल इंस्पेक्टर चाहे तो वो उसमें अपनी राय दे सकता है कि किसी खान में क्या ज़रूरी है क्या नहीं है, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। और ये हानिकारक गैसों का परमिसिबल लिमिट है जो हम बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे एक क्वेश्चन बन ही जाता है ऊपर वाले पॉइंट से और इन सारे पॉइंट्स को मिला करके कि जो जनरल बॉडी एयर में कितने प्रतिशत क्या होना चाहिए, कितने प्रतिशत गैस होना चाहिए, वो देखें। तो यहाँ पर हम हानिकारक गैसों का जो परमिसेबल लिमिट है उसको देखते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड ऊपर में मैंने बता दिया, कार्बन डाइऑक्साइड जो ढाई सॉरी आधे प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए, आधे मतलब कि जीरो पॉइंट फाइव प्रतिशत तक ही खान में कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं। उसके बाद कार्बन मोनोऑक्साइड की बात करें तो कार्बन मोनोऑक्साइड जो पचास पीपीएम तक ही होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं। उसके बाद नाइट्रो नाइट्रस फ्यूम की बात करें तो नाइट्रस फ्यूम पाँच पीपीएम तक होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं। और एच टू एस की बात करें तो एच टू एस दस पीपीएम तक अलाउेबल है, परमिसिबल है। और उसके बाद जो हमारा एस ओ टू है, एस ओ टू की जो मात्रा है वो पाँच पीपीएम तक ही है, इसको ध्यान रखेंगे। इस टेबल को याद करें, इससे क्वेश्चन बन ही जाता है अक्सर। और इस वीडियो से आपको एक नंबर कंफर्म है कि एक क्वेश्चन आ ही जाएगा, तो ध्यान से सुने और किसी चीज़ को स्किप ना करें। चलते कुछ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर, जैसे कि हर बार हर वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डील करता हूं, तो इस वीडियो में भी कुछ क्वेश्चंस मैं लाया हूं, तेरह से पंद्रह क्वेश्चंस हैं, उनको ध्यान से सुने समझें, और जिनको ये पता है उनके लिए रिवीजन हो जाएगा, और जिनको नहीं पता वो ध्यान से समझे सुने और उनको याद करने की कोशिश करें। तो पहले जो क्वेश्चन है, स्टैंडर्ड ऑफ वेंटिलेशन किस रेगुलेशन से संबंधित है, मतलब स्टैंडर्ड ऑफ वेंटिलेशन का रेगुलेशन नंबर क्या है, तो इसका सही उत्तर क्या है, अभी ऊपर हम लोग डील कर चुके हैं, इस तो वीडियो का नाम ही है रेगुलेशन नंबर 153। ठीक है, चलते अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा जो अगला क्वेश्चन है, स्टैंडर्ड ऑफ वेंटिलेशन को बनाए रखने की किन की जिम्मेवारी होती है। तो स्टैंडर्ड ऑफ वेंटिलेशन को बनाए रखने के लिए किन की जिम्मेवारी होती है, तो पहला लाइन ही है, तो पहला जो है वो है ओनर, एजेंट एंड मैनेजर, तीनों की जिम्मेवारी होती है, यानी कि all of the above, option D सही है। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। किसी खान में प्रति व्यक्ति किसी हवा में भेजी जाने भेजी जानी चाहिए, किसी खान में प्रति व्यक्ति कितनी हवा भेजी जानी चाहिए, क्वेश्चन पूछ रहा है, तो हम लोग जानते हैं प्रति व्यक्ति कितनी भेजी जानी चाहिए, सिक्स क्यूबिक मीटर पर मिनट के हिसाब से हवा भेजी जानी चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन को देखते हैं। किसी खान में प्रति टन कोयले के उत्पादन में कितनी हवा भेजी जानी चाहिए, प्रति टन कोयले के उत्पादन में कितनी हवा भेजी जानी चाहिए, वो है ऑप्शन है आपका, तो सही उत्तर क्या है इसका हम जानते हैं, इसका सही उत्तर है ढाई क्यूबिक मीटर पर मिनट के हिसाब से। और ये प्रतिदिन के लिए कैलकुलेट किया जाता है कि एक दिन में कितना कैलकुलेशन है, एक दिन में <coughs> कितना हवा जरूरी होता है, उसके हिसाब से हम लोग कैलकुलेट करके तब डालेंगे। और जब प्रति व्यक्ति की बात आए तो वो शिफ्ट के ऊपर बात होता है। ठीक है, ध्यान पे रखेंगे, प्रोडक्शन पे हम लोग दिन में काम करेंगे और जब एम्प्लॉय के ऊपर बात करेंगे तो वो शिफ्ट के हिसाब से कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, चलते हैं आगे अगला क्वेश्चन की ओर। प्रश्न हमारा जो है, खान में किसी कार्यस्थल पर ऑक्सीजन की मात्रा कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो खान में किसी कार्यस्थल पर ऑक्सीजन की मात्रा कम से कम कितनी होनी चाहिए? कम से कम उन्नीस प्रतिशत होनी चाहिए। ये हमारा प्रोविजन है। सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी। ठीक है, चलते हैं प्रश्न की ओर। खान में किसी कार्यस्थल पर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी होनी चाहिए, कितने से अधिक नहीं होनी चाहिए? तो सही उत्तर इसका क्या है? तो जानते हैं, इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, आधे प्रतिशत से ज़्यादा नहीं, उतनी तक होनी चाहिए।
चलते अगले प्रश्न की ओर। खान में किसी डिस्ट्रिक्ट में रिटर्न के हवा में ज्वलनशील गैसों की मात्रा, यहाँ पे ध्यान रखिएगा दो पॉइंट मैंने बताया था, एक रिटर्न में और एक, एक बताया था मैंने जनरल बॉडी ऑफ एयर में, ठीक है। तो रिटर्न में होता है वो सबसे अधिकतम मात्रा कितनी होनी चाहिए, तो ये ऑप्शन सही है, जीरो पॉइंट सेवन फाइव प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए ज्वलनशील गैसों की मात्रा। और चलते अगले प्रश्न की ओर। तो हमारा जो है अगला प्रश्न है, खान में किसी भी कार्यस्थल पर अधिकतम तापमान कितने से अधिक नहीं होना चाहिए। तो इस क्वेश्चन को बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से रखेंगे, ध्यान रखेंगे और सुनेंगे भी। तो ये जो क्वेश्चन है इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, सही उत्तर है थर्टी थ्री पॉइंट फाइव। और आपको पता है कि खान में तीस डिग्री से ज़्यादा होने पर कितना हवा हम लोग को कितने की हवा के हिसाब से भेजना चाहिए, तो एक मीटर प्रति सेकंड के हिसाब से हवा भेजना चाहिए, ठीक है। चलते अगले प्रश्न की ओर। खान में किसी कार्यस्थल पर तापमान कितने से अधिक होने पर हवा की गति एक मीटर प्रति मिनट से अधिक भेजे, भेजी जाएगी या काम का, का या कम नहीं होगा। ये क्वेश्चन अभी जस्ट ऊपर ही डील किया, तो इसका सही उत्तर क्या है, तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है, ध्यान रखेंगे। और एक चीज, एक प्रश्न और है आप लोगों के लिए, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि इसका उत्तर क्या होगा कि खान में तीस डिग्री होने पे कितना पानी, तीस डिग्री से अधिक होने पे कितना पानी प्रति व्यक्ति सप्लाई किया जाएगा। एक प्रश्न आप लोगों के लिए है, ये आपका रूल से क्वेश्चन है, तो इसके लिए आप कमेंट बॉक्स में आंसर्स को दें और मैं अगले वीडियो में इसके लिए आपको आंसर्स भी डील करूंगा, ठीक है। तो चले चलते अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा जो अगला क्वेश्चन है, खान में किसी कार्यस्थल पर सीओ की अधिकतम मात्रा कितने से अधिक नहीं होना चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही उत्तर क्या है आप लोग पता है। और ये क्वेश्चन लास्ट एग्जाम में SECL के एग्जाम में आ चुका है, तो इसको ध्यान रखेंगे। SECL के एग्जाम में, माइनिंग सरकार के एग्जाम में आया हुआ है क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या है, पचास पीपीएम, ठीक है। हमारा अगला जो प्रश्न है, नाइट्रस फ्यूम की अधिकतम मात्रा कितनी होनी, कितनी, किसी कार्यस्थल पर कितने से अधिक नहीं होनी चाहिए। इसका सही उत्तर क्या है, तो इसका सही उत्तर है वो है ten P P M. Ten P P M से किसी भी स्थान पर ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो सही उत्तर इसका ये है, ठीक है। चलते अगले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा जो अगला प्रश्न है न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करके मैं आपको बताऊंगा और इसको ध्यान से सुनिएगा। और ये प्रश्न आ चुका है और बहुत सारे बुक्स में इस तरह के क्वेश्चन बनाए गए हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा, ठीक है। किसी भी खान में प्रतिदिन तीन सौ टन कोयले का उत्पादन होता है और सबसे बड़े शिफ्ट में सौ व्यक्ति कार्यरत हैं, तथा उस वेंटिलेशन डिस्ट्रिक्ट में काम कम से कम कितना हवा भेजी जानी चाहिए। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो पहला चीज़ दिया हुआ जो हमारे पास है कि प्रोडक्शन जो है वो कितना है, प्रोडक्शन है आपके पास कितना, तीन सौ टन, ठीक है। और व्यक्ति पर्सन जो एम्प्लॉयड है, एम्प्लॉयड एम्प्लॉय की संख्या कितना है, सौ है। तो दोनों के हिसाब से पहले हम लोग कैलकुलेट करेंगे कि कितना हवा रिक्वायर्ड होता है, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जो अधिक होता होता है उसी को हम लोग क्या लेते हैं, आंसर्स लेते हैं, ठीक है। तो तीन सौ है तो तीन सौ को हम प्रोडक्शन के हिसाब से कितना से मल्टीप्लाई करना होगा, टू पॉइंट फाइव से, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सेवन फिफ्टी क्यूबिक मीटर प्रति मिनट। और दूसरा जो है इसको एम्प्लॉय है, उसको एम्प्लॉय को जो हम लोग पर्सनस के हिसाब से सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं, सिक्स इंटू करेंगे तो ये हो जाएगा छः सौ मीटर क्यूब प्रति मिनट, ठीक है। तो इन दोनों में सबसे अधिक क्या है, तो वो सबसे अधिक है 750, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा 750 मीटर क्यूब प्रति मिनट के हिसाब से। तो इसका सही ऑप्शन से आंसर क्या हो जाएगा, तो सही ऑप्शन है ऑप्शन बी, ठीक है। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न भी एक न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन है और इस तरह से क्वेश्चन इसमें तीन चार जो दिया हुआ टॉपिक उसको ध्यान में सुनेंगे और समझेंगे। एक खान में वेंटिलेशन सर्वे में निम्न अवस्था पाई गई, मतलब कि खान में किसी जगह से वेंटिलेशन में सर्वे हुआ और ये कंडीशंस आपको मिला। पहला प्रोडक्शन जो है प्रति डे के है तीन सौ टन है, ठीक है। और उसके बाद क्या है, मैन पावर सबसे बड़े शिफ्ट में 104 व्यक्ति हैं और गैलरी की हाइट और चौड़ाई जो एलवीसी लास्ट वेंटिलेशन कनेक्शन दिया 4.8 point eight into three metre दिया हुआ है और वेट बल्ब ताप, का तापमान जो है 31.5 डिग्री सेल्सियस है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है और बहुत कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, तो बहुत ध्यान से समझेंगे, ठीक है। तो पहला चीज़ हम लोग प्रोडक्शन के हिसाब से क्या करते हैं, इसका ये निकाल लेते हैं। तो प्रोडक्शन के हिसाब से जब निकालेंगे तो प्रोडक्शन के हिसाब से 300 इंटू ढाई से इंटू कर लेंगे, ढाई हम लोग का जो है इसका इसी मल्टीप्लाइंग फैक्टर है, तो इसका हो जाएगा 750 मीटर क्यूब प्रति मिनट, ठीक है। और उसके बाद जब एम्प्लॉय के हिसाब से बात करेंगे तो एम्प्लॉय कितने हैं, 104, ठीक है। 104 को हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे सिक्स से, तो इंटू करेंगे तो इसका आंसर आएगा आपका लगभग छः सिक्स फोर ज़ा twenty four and six one two answer छः सौ चौबीस मीटर क्यूब प्रति मिनट के हिसाब से, ठीक है। और लास्ट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उसको ध्यान से देखेंगे। लास्ट जो दिया हुआ क्या कि 31 डिग्री सेल्सियस है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि अक्सर ये दो चीज़ को हम लोग ध्यान रखते हैं और तीसरी चीज़ को भूल जाते हैं कि वेट वाल्व टेम्परेचर के हिसाब से भी हवा को भेजना होता है। तो जब 31.5 डिग्री सेल्सियस है यानी कि 30.5 से अधिक है तो तापमान हम लोग हम लोग का जो हवा भेजना वन मीटर प्रति सेकंड के हिसाब से भेजना है। तो उसके लिए हम लोग इसको भी कैलकुलेट करेंगे, तो अबाउट हम लोग टेम्परेचर से कैलकुलेट करेंगे तो इसको जो है इसका पॉइंट्स को ध्यान रखेंगे क्या है, four point into four point eight into three metre, ठीक है, four point four point eight into three into one, और ये प्रति सेकंड के हिसाब से है, तो इसको हम लोग साठ से मल्टीप्लाई करने करना होगा। और जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो आएगा eight hundred twenty four, I think so. आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं, तो इसका सही सॉरी सिक्सटी फोर होगा, ट्वेंटी फोर नहीं सिक्सटी फोर, ठीक है, मीटर क्यूब प्रति मिनट के हिसाब से, ठीक है। तो इसका सही उत्तर जो हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन जो है डी इसका सही उत्तर है, ध्यान रखेंगे। बहुत ही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छी तरह से सॉल्व करके एक दो बार देख लेंगे और नहीं समझ में आता फिर से वीडियो को रिपीट करके आप देख लेंगे, आपको ज़रूर समझ में आ जाएगा। आशा करता हूँ आपको सब कुछ अच्छी, अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। और ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे एक, एक से एक, एक ना एक क्वेश्चन नंबर का क्वेश्चन जरूर आ जाता है, तो इस वीडियो को आराम से ध्यान से देखें और समझें और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट्स करके याद कर लें, ठीक है। Thank you. और इस वीडियो को लाइक करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।